तारे सितारे एवं ग्रह नक्षत्र बदलते हैं अपनी चाल और Astro guru ji बताते हैं आपकी जन्म राशि का हाल। मित्रों, बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने ही चैनल Astro guru ji में। मित्रों, यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब यदि नहीं किया हो तो अभी सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को अवश्य दबाएं, जिससे हमारे अगले आने वाले नए वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप नित्य का राशिफल, नई नई ज्ञानवर्धक जानकारी हमारे चैनल से प्राप्त करते रहें। तो मित्रों, आज आपको हम बताने जा रहे हैं दैनिक राशिफल दिनांक 24 अक्टूबर 2019 गुरुवार के दिन का। तो आज के राशिफल के अनुसार आज 12 में से 6 राशि वालों के लिए आज का दिन शुभ फलदायी रहेगा। वहीं अन्य 6 राशि वालों को आज थोड़ा संभल करके कार्य क्षेत्र में काम करना होगा। तो आज कार्तिक मास कृष्ण पक्ष की एकादशी तिथि है, गुरुवार का दिन है। आज का दिन मान है 11 घंटा 15 मिनट का। आज सूर्योदय होगा प्रातःकाल छह बज के सत्ताईस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम पाँच बज के तिरयालीस मिनट पर और आज दिन की शुरुआत मघा नक्षत्र से होगी। आज शुक्ल एवं ब्रह्म नाम के दो शुभ योग रहेंगे। आज चंद्रमा का संचरण सिंह राशि में होगा और आज का शुभ समय अभिजीत मुहूर्त आरंभ होगा दिन के ग्यारह बज के बयालीस मिनट से आरंभ होकर के तो बारह बज के सत्ताईस मिनट तक रहेगा। तो इस समय अवधि में कोई भी शुभ कार्य करना श्रेष्ठ होता है। और आज का अशुभ समय दुष्ट मुहूर्त प्रारंभ होगा प्रातःकाल दस बज के बयालीस मिनट से आरंभ होकर के तो दिन के दो बज के बयालीस मिनट तक रहेगा। पुनः प्रातः दस बयालीस से आरंभ होकर के तो दिन के तीन बज के सत्ताईस मिनट तक रहेगा। तो इस समय अवधि में कोई भी शुभ कार्य की शुरुआत आपको नहीं करना चाहिए। और आज राहु काल रहेगा दिन के एक बज के नौ मिनट से आरंभ होकर के तो दोपहर दो बज के चौपन मिनट तक रहेगा। तो इस समय भी कोई शुभ या नया कार्य आपको आरंभ नहीं करना चाहिए। और आज दिशाशूल रहेगा दक्षिण दिशा में, तो दक्षिण दिशा की ओर मुख करके कोई भी शुभ व मांगलिक कार्य की शुरुआत आप नहीं करें। दक्षिण दिशा की यात्रा भी आप नहीं करें। यदि यात्रा करना आपको अति आवश्यक हो तो अपने इष्ट देवता का नाम उच्चारण करके यात्रा आप कर सकते हैं। तो आज जो है गुरुवार का दिन है। गुरुवार का दिन भगवान विष्णु एवं देवगुरु बृहस्पति को अति प्रिय होता है। तो जो भी व्यक्ति सदैव देवगुरु बृहस्पति व भगवान विष्णु की आराधना करता है वह व्यक्ति सौभाग्यशाली होता है। तो गुरुवार का दिन जो है भगवान विष्णु जी को समर्पित है। गुरुवार के दिन भगवान विष्णु जी के निमित्त विशेष पूजा आराधना या कोई विशेष उपाय करने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। तो गुरुवार का दिन सुख समृद्धि सौभाग्य को देने वाला होता है। यह दिन भगवान विष्णु जी का खास दिन होता है और भगवान विष्णु वैसे शीघ्र प्रसन्न होने वाले देवता नहीं हैं, किंतु हमारे धर्म शास्त्रों में उनको प्रसन्न करने के कुछ विशेष व सरल से उपाय हैं जिनसे उनको प्रसन्न किया जा सकता है।
और मनोकामनाएं भी पूर्ण हो जाती है, तो उनकी कृपा के पात्र भी हम बन सकते हैं। तो हमारे धर्म शास्त्रों के अनुसार देवगुरु बृहस्पति जो है साधु संतों और देवताओं के गुरु माने गए हैं। इसी तरह पीला रंग भी देवगुरु बृहस्पति को प्रिय होता है। पीला रंग जो होता है संपन्नता का प्रतीक होता है। तो गुरुवार के दिन पीले रंग का प्रयोग अवश्य ही करना चाहिए, जिससे इस व्रत को करने का संपूर्ण फल भी मिल जाता है। तो गुरुवार के दिन प्रातःकाल शीघ्र उठ करके स्नान करना चाहिए और भगवान विष्णु जी की मूर्ति अथवा तस्वीर के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान विष्णु जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करना चाहिए। पूजन में तुलसी पत्र अवश्य लेना चाहिए, तुलसी पत्र अर्पण करना चाहिए। धूप दीप नैवेद्य अर्पण करके कर्पूर से आरती उतारना चाहिए। उसके पश्चात दोनों हाथों में पुष्पांजलि लेकर के अर्पण करना चाहिए। हाथ जोड़ करके भगवान विष्णु जी से प्रार्थना करना चाहिए, क्षमा प्रार्थना करना चाहिए और बैठ करके विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ या उनके नाम मंत्रों का जाप करना चाहिए। तो भगवान विष्णु जी की इससे विशेष कृपा मिलती है। तो देवगुरु जो बृहस्पति है, धन के कारक ग्रह कहे गए हैं। भगवान विष्णु जी की पूजा आराधना से भी देवगुरु बृहस्पति प्रसन्न हो जाते हैं। अतः जिस पर गुरु की कृपा अच्छी होती है उसकी आर्थिक स्थिति बहुत ही मजबूत हो जाती है। तो इस दिन व्यक्ति को पीले वस्त्र पूजन के समय अवश्य ही प्रयोग करना चाहिए। इस दिन भगवान को पीली ही वस्तुओं का भोग लगाना चाहिए, जैसे गुड़ व चने की दाल और ऋतु फल में केला, इनका भोग अर्पण करना चाहिए और फिर उसी का प्रसाद वितरण करना चाहिए। यदि आप गुरुवार का व्रत रखना चाहते हैं तो इस दिन केवल एक बार आपको भोजन अथवा फलाहार लेना चाहिए। भोजन व फलाहार में पीली ही वस्तुओं का प्रयोग आपको करना चाहिए। इस दिन विशेष करके पीली ही वस्तुओं का दान करना चाहिए, तो इससे घर में सुख समृद्धि का वास सदा ही रहता है। भगवान श्री हरि की विशेष कृपा मिलती है, जिससे आपकी मनोकामनाएं भी शीघ्र पूरी हो जाती है। और गुरुवार के दिन व्रत में आपको इन खास बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए। इस दिन मन को शुद्ध पवित्र आपको रखना चाहिए और इस दिन देव गुरु संत ब्राह्मण स्त्री गरीब असहाय किसी का भी आपको अपमान भूल करके नहीं करना चाहिए। और इस दिन बाल व नाखून भी आपको नहीं कटवाना चाहिए। इस दिन नमक व तामसिक वस्तुओं का प्रयोग आपको नहीं करना चाहिए। तो ऐसा करने से भगवान विष्णु जी और देवगुरु बृहस्पति की विशेष कृपा आपको मिलती है और कार्य क्षेत्र में भी आपको सफलता मिलती है। तो आज जो है शुभ योगों के प्रभाव व चंद्र बल के प्रभाव से 12 में से 6 राशि वालों के लिए शुभ योग बन रहे हैं। वहीं अन्य 6 राशि वालों को आज थोड़ा संभल करके कार्य करना होगा। तो इन जिन छह राशि वालों को आज लाभ मिलने वाला है, उन छह राशियों में आज है मिथुन राशि, सिंह, तुला, वृश्चिक, कुंभ, मीन राशि वाले लोग। इन राशियों को आज विशेष लाभ के योग बन रहे हैं। तो आज आपकी राशि के अनुसार कुछ सरल से उपाय भी हम बताएंगे, जिससे आपके विघ्न संकट बाधाएं दूर होकर के कार्य क्षेत्र में आपको विशेष सफलता प्राप्त होगी और देव गुरु बृहस्पति की भी विशेष कृपा आपको मिलेगी। तो अब जानिए अपनी जन्म राशि के अनुसार आज आपके भाग्य के सितारे क्या बोलते हैं। मेष राशि से आरंभ करते हैं। मेष राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक स्थिति आपकी अनुकूल रहेगी। धन प्राप्ति के लिए किसी नए कार्य का शुभारंभ आप कर सकते हैं, जिससे धन लाभ प्राप्ति के अच्छे अवसर आपको मिल पाएंगे। इस समय में बाहर की यात्रा तथा बाहर से संबंधित कामकाज के क्षेत्रों में भी अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभावना आपके लिए बन रही है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि किसी तरह का कोई इन्वेस्टमेंट करने का आप विचार कर रहे हैं तो आपको अभी थोड़ा सा इंतजार अवश्य करना चाहिए, क्योंकि इस समय आर्थिक दृष्टि से स्थितियां आपके लिए बेहतर नहीं हैं। किसी तरह की समस्याओं का सामना आपको करना पड़ सकता है, परेशानियां भी इससे आपको हो सकती है, इसलिए कहीं भी निवेश आप नहीं करें तो बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके निजी जीवन में पिछले कुछ समय से आ रही समस्याएं समाप्त हो जाएगी, चीज़ें शांत होगी और आप तनाव मुक्त रहेंगे, शांति महसूस करेंगे। अपने प्रियजनों के साथ समय का आनंद ले और खूबसूरत यादों को संजोए रखें तो आपकी लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो दूर या विदेश कंपनियों से संबंधित कार्यों में अच्छा लाभ मिलने के योग हैं। आपका भाग्य का साथ भी आपको मिल पाएगा। कामकाज के उद्देश्य से किया गया प्रयास सफल होने की संभावना आज उत्तम आपके लिए रहेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज मानसिक तनाव आपको उत्पन्न हो सकता है, तो किसी प्रकार का आप तनाव आप नहीं लेंगे, सकारात्मक रवैया आप रखेंगे तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य और मानसिक स्वास्थ्य दोनों ही बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक पाँच है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के पास या अपने देव मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं और भगवान विष्णु जी का श्रद्धापूर्वक पूजन करें। पीली मिठाई उनको अर्पण करें, पीले वस्त्र अर्पण करें और तुलसी पत्र अर्पण करके विष्णु सहस्त्र नाम या विष्णु जी के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृषभ। तो वृषभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अर्थ प्राप्ति के लिए निवेश करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं। आप प्रॉपर्टी के क्षेत्र में निवेश कर सकते हैं। धन धान्य अचल संपत्ति प्राप्ति के लिए किया गया प्रयास आपके लिए सफलतादायक हो सकेगा। आपके इष्ट मित्रों के साथ साथ आपके सगे संबंधियों से सहयोग आपको मिलने वाला है, जिससे कार्य क्षेत्र में आप अच्छी उन्नति प्राप्त कर पाएंगे।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। यदि आप नौकरी आदि करते हैं और किसी अच्छे पद की कामना करते हैं तो आपको अभी थोड़ा सा इंतजार और करना पड़ सकता है। इस समय में आपके कुछ अधिकारी या सहकर्मियों के साथ व्यवहार थोड़े से खराब भी हो सकता है, तो संबंध बिगड़ने से कामकाज के क्षेत्रों पर बुरा असर पड़ सकता है। अतः सावधान रहकर आपको कार्य या व्यवहार करना होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपका जो निजी जीवन है औसत रूप से थोड़ा सा उत्तम रहेगा, जिससे आपको अच्छे परिणाम मिल पाएंगे। हालांकि आपको यह समझने की कोशिश करना चाहिए कि आपका जीवन साथी आपके लिए क्या विचार रखता है और आपको भी उनकी बातों को समझने की आवश्यकता रहेगी, उनकी बातों को महत्व देने की आवश्यकता रहेगी, तो आपकी लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो विदेशी या दूर कंपनियों से संबंधित कार्य करने की योजना आपके लिए सफलतादायक हो सकेगी। यदि बाहर से संबंधित कामकाज के क्षेत्रों में प्रयास आप कर रहे हैं तो आपका प्रयास सफलतादायक ही रहेगा। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि कुछ छोटी मोटी परेशानियां आज आपको परेशान कर सकती है, तो स्वास्थ्य के प्रति आप जितना सतर्क रहेंगे उतना ही अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में अथवा अपने पूजा स्थल पर भगवान विष्णु जी के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान विष्णु जी को ऋतु फल का भोग अर्पण करें, पंचमेवा चढ़ावें, तुलसी पत्र अर्पण करके यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मिथुन। मिथुन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आय के साधन बनते आपके लिए रहेंगे। शारीरिक रूप से किया गया प्रयास आपके लिए सफल होने की संभावना अधिक रहेगी। परिवार में शुभ मांगलिक कार्य संपन्न होने के योग हैं। आप गंभीर प्रवृत्ति के व्यक्ति होते हैं, इसलिए गंभीरता से किए गए कार्यों में अच्छी सफलता प्राप्त कर सकेंगे। आज का दिन आर्थिक रूप से वैसे आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि काफ़ी सोची समझी रणनीति के तहत कार्य करने से कुछ अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है। यह समय आपके लिए बहुत ही अच्छा और उन्नतिदायक वैसे नहीं है, इसलिए किसी भी कार्य को स्थिरता और गंभीरता के साथ आपके लिए करना बेहतर हो सकेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो पति पत्नी दोनों के बीच संबंध और मजबूत रहेंगे। परिणाम स्वरूप आप करीब रहेंगे। आपके निजी जीवन में पिछले कुछ समय से आ रही समस्याएं समाप्त होगी, जिससे आपकी लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यावसायिक दृष्टि से कामकाज आपका प्रभावित हो सकता है। जिस किसी कार्य को करने का आप प्रयास करेंगे शुरुआती दौर में, उसमें आपको काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है, परंतु बाद में स्थितियां आपके लिए अनुकूल हो जाएगी।
आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज आपको पेट से संबंधित कोई छोटी मोटी समस्याएं खड़ी हो सकती है, तो विशेष करके बाहर की वस्तुओं की खान पान पर थोड़ा सा नियंत्रण आप रखेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के मंदिर में शुद्ध घी का दीपक जलाएं अथवा अपने पूजा, पूजा स्थल पर शुद्ध घी का दीपक जला देवें और भगवान लक्ष्मी नारायण जी की एक साथ में पूजन करें और इन्हें गुलाब का इत्र, गुलाब की पुष्पमाला अर्पण करें, ऋतु फल का भोग अर्पण करके तुलसी पत्र चढ़ा करके यथाशक्ति विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करें अथवा विष्णु जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कर्क। तो कर्क राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक दृष्टि से यह समय आपके लिए उन्नतिदायक हो सकता है। व्यावसायिक दृष्टि से थोड़ा सा तनावपूर्ण और भागदौड़ स्थितियां आपकी हो सकती है। भागदौड़ तथा तनावपूर्ण स्थितियों से भी अच्छा लाभ मिलने वाला है। भाग्य का साथ भी आज आपको मिल सकेगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। किसी तरह का कोई ऐसा कार्य आप नहीं करें जिससे आपको समस्याओं का सामना करना पड़े। तो इस समय में यदि आप किसी कार्य को लेकर यात्रा करने का प्रयास कर रहे हैं तो आपको यात्राओं में बाधाएं उत्पन्न हो सकती है। इससे धैर्यपूर्वक आज आपको काम करना होगा, अपने विवेक से काम करना होगा, तभी आपको लाभ की प्राप्ति हो सकेगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप तनाव मुक्त रहें, अपने आप को शांत महसूस करें और अपने प्रियजनों के साथ समय का आनंद लेवे, खूबसूरत यादों को संजोए रखें। आपके कार्य आपके शब्दों से अधिक बोल पाएंगे। आज काम अधिक करें और बोले कम तो बेहतर रहेगा। इससे आपकी लाइफ काफ़ी उत्तम रहेगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आप अपने पुरुषार्थ, पुरुषार्थ से किए गए कार्यों में सफलता प्राप्त होने की संभावना बेहतर रहेगी। आकस्मिक धन प्राप्त होने की अच्छी संभावना आपके लिए बन रही है। आर्थिक रूप से दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से यदि हम बात करें तो आज दिल के मरीजों के लिए आज का दिन शुभ नहीं रहेगा, उनको सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। यदि आप स्वस्थ हैं तो फिर भी अपनी, अपने शारीरिक स्वास्थ्य का आप ध्यान रखें, नियमित दिनचर्या का पालन करेंगे तो आपका स्वास्थ्य उत्तम ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक नौ है, शुभ रंग आपका बादामी रंग है। बादामी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है।
प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के पास शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान विष्णु जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें। उन्हें पीली मिठाई, पंचमेवा का भोग अर्पण करके तुलसी पत्र चढ़ावें। यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का भेंट करके उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है सिंह। सिंह राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि भौतिक सुख संसाधनों में बेहतर फलदायक दिन रहेगा। आध्यात्मिक विकास की स्थिति बेहतर होगी। धर्म कर्म में रुचि बढ़ने से मन आपका एकाग्र चित्त हो सकेगा तथा कामकाज के क्षेत्रों में अच्छी सफलता आपको मिल पाएगी। धन अचल संपत्ति की दृष्टि से उन्नतिदायक दिन आज आपके लिए हो सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। आपके प्रयास करने से भी विवाद का समाधान होने वाला आज नहीं रहेगा, क्योंकि राहु कर्क राशि में ही गोचर कर रहा है, जो विवादित स्थितियां घटने की वजह बढ़ा सकता है। इसलिए आपको अपने शत्रुओं से उलझने की आवश्यकता नहीं है। शत्रुओं से आज आपको सावधान रहने की आवश्यकता रहेगी और धैर्यपूर्वक शांति से व्यवहार करना होगा तो बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप स्वयं की देखभाल अवश्य करें। स्नेह और प्रेम के साथ अपने प्रिय के मन को आकर्षित आप कर पाएंगे और अपने जीवन साथी के साथ अपने विचारों, योजनाओं, मुद्दों और भावनाओं को साझा करने के लिए दिन काफ़ी अच्छा रहेगा। इससे आपकी लाइफ काफ़ी अच्छा मोड़ ले पाएगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आर्थिक लाभ के साथ साथ भाग्य उन्नति प्राप्त होने की संभावना बेहतर है। यदा कदा अच्छा धन लाभ तथा अच्छी भाग्य उन्नति आपके लिए हो सकेगी, परंतु इसके लिए अत्यंत परिश्रम करने की आपको आवश्यकता रहेगी, तभी आपको भाग्य का साथ भी मिल पाएगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज का दिन आपके लिए स्वास्थ्य की दृष्टि से उत्तम रहेगा, फिर भी नियमित दिनचर्या का आप पालन करें तो बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक सात है। शुभ रंग आपका आसमानी रंग है। आसमानी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के निमित्त अपने घर के पूजा स्थल अथवा पूर्व दिशा ईशान कोण में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी का एक साथ पूजन करें और ऋतु फल का भोग लगावें, पंचमेवा का भोग लगावें, तुलसी पत्र अर्पण करके यथाशक्ति उनके नाम मंत्रों का जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कन्या। तो कन्या राशि वालों को शुभ परिणाम आज इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज सगे संबंधियों से संबंध बेहतर होने से कामकाज के क्षेत्र में सहयोग प्राप्त होने की उम्मीद आपके लिए बेहतर होगी। धन संग्रह करने में आप सफल हो सकेंगे। इस समय में आर्थिक स्थिति आपकी मजबूत रहने वाली हो और शत्रु पक्ष तनाव उत्पन्न आपको कर सकता है, इसलिए आपको सतर्क रहना होगा शत्रुओं से। यदि किसी तरह का कोई विवाद है तो आज वैसे सामान्य ही रहेगा।
आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अनावश्यक कार्यों में धन अधिक खर्च होने से समस्याएं उत्पन्न हो सकती है। मानसिक अशांति तथा तनावपूर्ण स्थितियां कुछ ज्यादा ही हो सकती है। बनते हुए कार्यों में व्यवधान उत्पन्न हो सकते हैं। विरोधियों का विरोध सफल भी हो सकता है। तो इसलिए आज आपको थोड़ा सतर्क रह करके कार्य व्यवहार करना होगा तो बेहतर होगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप ऐसा कोई विचार नहीं करें, ऐसा नहीं सोचें कि आपका साथी आपकी बातों को नहीं समझ पाएगा और बस आप वही बोले जो आपके दिल में हो। अपने रिश्ते में सीमाओं को पार आप नहीं करें, क्योंकि यह आपके साथी पर नकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। इसलिए आज आपको व्यवहार में थोड़ी सी नम्रता रखना होगी। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो किसी भी नए कार्य का शुभारंभ या किसी तरह की विस्तृत कार्य योजनाओं को करना लाभकारी आपके लिए रहेगा तथा कोई भी महत्वपूर्ण मीटिंग फायदा कारक आपके लिए हो सकती है। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य को लेकर कोई गंभीर समस्याएं उत्पन्न होने की संभावना नहीं रहेगी, फिर भी नियमित दिनचर्या का आप पालन करते हैं तो बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका नारंगी रंग है। नारंगी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन करें और भगवान विष्णु जी के मंदिर में पीले पुष्प की माला अर्पण करें और ध्वजा अर्पण करें। यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है तुला। तो तुला राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पारिवारिक स्थितियां अनुकूल रहने वाली है। घर परिवार में आपको सम्मान की दृष्टि से देखा जा सकेगा। आपसे घर परिवार के विकास के लिए सहयोग की भावना प्रकट की जा सकती है, इसलिए आपको घर परिवार में सहयोग करने की आवश्यकता रहेगी। घर परिवार के सदस्यों के साथ आपसी तालमेल बनाए रखने का प्रयास आपके लिए अच्छा रहेगा। इससे आपका खुद का भी विकास होगा और कार्य क्षेत्र में आपकी उन्नति हो पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आज के दिन कोई भी महत्वपूर्ण योजनाओं को विस्तृत करने की कोशिश आप नहीं करें। किसी भी तरह का महत्वपूर्ण मीटिंग या नए कार्य का शुभारंभ करना आपके लिए ठीक नहीं कहा जा सकता है, क्योंकि यह समय आपके मानसिक उत्तेजना तथा तनावपूर्ण स्थिति को उत्पन्न कर सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो रिश्तों की गरिमा को आपको बनाए रखना होगा। दूसरों के साथ फ्लर्ट करने के साथ आप परेशानी में पड़ सकते हैं। ऐसा करने से आपके निजी रिश्ते कमजोर हो सकते हैं, इसलिए अपने जीवन साथी के प्रति आप वफादार रहें। उन्हें कभी भी धोखा देने की आप कोशिश नहीं करें तो बेहतर होगा। इससे आपकी लाइफ काफ़ी उत्तम रहेगी। इसका सकारात्मक परिणाम आपको भविष्य में भी देखने को मिलेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो थोड़ी भाग दौड़ और तनावपूर्ण स्थिति में समय आपका व्यतीत होगा, परंतु लाभ प्राप्त होने की संभावना आपके लिए बेहतर है। आर्थिक लाभ के लिए किया गया प्रयास आपके लिए काफी सफलतादायक हो सकेगा।
आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपको मौसम संबंधी कोई समस्याएं उत्पन्न हो सकती है, तो स्वास्थ्य के प्रति आप विशेष ध्यान रखें और सतर्क रहें। स्वच्छता का विशेष ध्यान रखें तो आपका स्वास्थ्य उत्तम ही रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक दो है, शुभ रंग आपका नीला रंग है। नीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर के पूजा स्थल अथवा पूर्व दिशा ईशान कोण में भगवान विष्णु जी के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके यथाशक्ति विष्णु भगवान का पूजन करें, उन्हें पंचामृत से स्नान करावें। भगवान विष्णु जी को शुद्ध जल से स्नान करावें। उसके पश्चात पीले वस्त्र अर्पण करें और पीली मिठाई का भोग लगा करके तुलसी पत्र अर्पण करके यथाशक्ति विष्णु भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है वृश्चिक। तो वृश्चिक राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि घर परिवार के सहयोग से आपका विकास बेहतर होगा। आपके विकास के साथ साथ घर गृहस्थी में भी विकास हो सकेगा। भाग्य का साथ आपको भरपूर मिलने वाला है। घर परिवार के, के संगठन से आप अपने आप को गौरवान्वित महसूस कर पाएंगे। आज सभी का संपूर्ण सहयोग आपको मिलने वाला है, जिससे कार्य क्षेत्र में आप अच्छी उन्नति प्राप्त कर सकेंगे। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। इस समय आपको कामकाज से संबंधित भागदौड़ तथा तनावपूर्ण स्थितियों का सामना भी करना पड़ सकता है, इसलिए प्रेम परिवार का सहयोग आपके लिए आवश्यक आज रहने वाला है। और संतान पक्ष को लेकर स्थितियां तनावपूर्ण हो सकती है। संतान की पढ़ाई लिखाई तथा स्वास्थ्य को लेकर चिंताएं या तनाव आपको उत्पन्न हो सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो यदि आप सिंगल है, यदि आपका विवाह नहीं हुआ हो तो आपको विवाह प्रस्ताव मिलने के योग बनेंगे। इसके लिए आपको ही प्रयत्न करना होगा। यदि आप शादीशुदा है तो आपका वैवाहिक जीवन काफी सुखद रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो धन संचय करने का प्रयास करना तथा अपने कामकाज के प्रति जागरूक रहना आपके लिए आवश्यक रहेगा। कामकाज के क्षेत्रों को विस्तार देना तथा नए कार्य का शुभारंभ करना, यह सब कार्य आपको अच्छा लाभ प्राप्त करवा सकेगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आपको स्वास्थ्य स्वास्थ्य को लेकर छोटी मोटी परेशानियां उत्पन्न हो सकती है, तो शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति आप सतर्क रहें, गंभीर रहें तो बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका हरा रंग है। हरे रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी का एक साथ में पूजन कर लें और पीली मिठाई और ऋतुफल अर्पण करके तुलसी पत्र चढ़ावें और विष्णु सहस्त्र नाम का यथाशक्ति बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है धनु।
तो धनु राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आर्थिक लाभ के लिए निवेश करने का प्लान आप कर सकते हैं। आपके किसी जानने वाले के सहयोग से कुछ अच्छा लाभ आपको मिल पाएगा। आर्थिक स्थिति आपकी वैसे बेहतर रहने की संभावना रहेगी। धन धान्य अचल संपत्ति प्राप्ति के लिहाज से दिन उन्नतिदायक आपके लिए कहा जा सकता है। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पैसों के लेन देन में सावधानी रखना बेहद आवश्यक रहेगी, जिससे किसी तरह के नुकसान से आप बच पाएंगे और किसी अन्य व्यक्ति को पैसों का लेन देन लेन देन आप नहीं करने दें। समय व स्थिति को देखते हुए कार्य को करना आज आपके लिए ठीक रहेगा। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपनी आंतरिक भावनाओं के बारे में मुखर आपको रहना चाहिए। अपने प्रिय व्यक्ति में गलतियां निकालने से पहले आपको सोच विचार अवश्य कर लेना चाहिए। कहीं ऐसा करने से आपके रिश्तों में दरार नहीं पड़ जाए, तो यह आप विचार पूर्वक यदि व्यवहार करेंगे तो बेहतर होगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप पार्टनर के साथ कार्य कर रहे हैं तो उसमें आपको अच्छी उन्नति देखने को मिल सकती है। समय के अनुसार अच्छा लाभ आपको मिल पाएगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो शारीरिक स्वास्थ्य के प्रति थोड़ा सा सतर्क आप रहेंगे, स्वच्छता का ध्यान रखेंगे तो आपका शारीरिक स्वास्थ्य पहले से काफ़ी उत्तम रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका केसरिया रंग है। केसरिया रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा अथवा अपने पूजा स्थल पर भगवान विष्णु जी के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी का एक साथ में पूजन करें और उन्हें पंचमेवा ऋतु फल का भोग लगावें, पान का बीड़ा अर्पण करें और तुलसी पत्र अर्पण करने के पश्चात यथाशक्ति लक्ष्मी नारायण भगवान के नाम मंत्रों का बैठ करके जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मकर। मकर राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि पारिवारिक स्थितियां सामान्यतः शुभ रहने की संभावना रहेगी। घर परिवार में आपसी सामंजस्य एक दूसरे के प्रति बेहतर हो सकेंगे। किसी भी कार्य को लेकर एक दूसरे के सहयोग की भावना उत्पन्न रहेगी। एक दूसरे के साथ मिलकर किसी भी कार्य को करने से अच्छी सफलता मिल पाएगी और योजनाएं भी सफल रहेगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि प्रॉपर्टी में निवेश आपके लिए नुकसानदायक साबित होने की उम्मीद रहेगी, इसलिए आप निवेश करने से पहले पूर्ण विचार करके ही निवेश करें और जल्दबाजी में किसी भी कार्य को आप नहीं करें, क्योंकि आपके लिए ऐसा करना काफ़ी हद तक नुकसानदायक भी हो सकता है। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आपके और आपके जीवन साथी के बीच विश्वास की कमी हो सकती है, जिससे आज वैवाहिक जीवन में तनाव भी उत्पन्न हो सकता है। तो आज के दिन आपका वैवाहिक जीवन एक विशिष्ट दौर से भी गुजर सकता है। तो आज आपको घर परिवार में नम्रता का व्यवहार करना चाहिए तो बेहतर होगा।
आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो व्यावसायिक दृष्टि से स्थितियां आपके लिए अनुकूल दिखाई दे रही है। यदि आप नौकरी आदि करते हैं तो आप साथ साथ में कोई व्यवसाय कर रहे हैं या कहीं पैसा निवेश करने का विचार कर रहे हैं तो आप कर सकते हैं, उसमें आपको लाभ प्राप्त हो सकेगा, जिससे आपकी आर्थिक वृद्धि आपको देखने को मिलेगी। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो स्वास्थ्य को लेकर स्थितियां चिंताजनक चिंताजनक बनने की उम्मीद रहेगी और अनावश्यक छोटी छोटी समस्याओं से परेशानियां बढ़ने की संभावना रहेगी। तो आज स्वास्थ्य के प्रति जितना आप सतर्क रहेंगे उतना ही आपके लिए बेहतर होगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक तीन है। शुभ रंग आपका गुलाबी रंग है। गुलाबी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात भगवान विष्णु जी के निमित्त अपने घर के पूजा स्थल में शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान विष्णु जी का यथाशक्ति पूजन कर लेवें और भगवान विष्णु जी को पंचमेवा, ऋतुफल और पीली मिठाई का भोग अर्पण करके तुलसी पत्र अर्पण करें और विष्णु सहस्त्र नाम का यथाशक्ति जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है कुंभ। तो कुंभ राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि घर परिवार में मधुर संबंध होने से हर तरह के कार्यों में आपको सफलता मिलने की संभावना अधिक रहेगी। घर में सुख शांति समृद्धि आपको प्राप्त हो सकेगी। घर मंदिर जैसा प्रतीत रहेगा। सकुशल एक दूसरे के साथ रहते हैं। बाहर के कामकाज में भी एक दूसरे का सहयोग प्राप्त होता रहेगा, जिससे आपके मन को सुख व शांति मिल पाएगी। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं। अनावश्यक व्यर्थ की यात्राएं करना पड़ सकती है, जिससे आपकी धन व्यय होने की संभावना बढ़ सकती है। मानसिक अशांति तथा तनाव भी इससे उत्पन्न हो सकता है। ऐसे में आपको आवश्यकता के अनुसार ही यात्रा करना चाहिए, अनावश्यक यात्राओं को टाल देना चाहिए। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो आप अपने जीवन की कुछ यादगार शामों में से आज के दिन देख सकते हैं। आज का दिन जो है जीवन साथी के साथ अच्छे से व्यतीत करें तो बेहतर होगा। जीवन साथी को कोई उपहार यदि आप देना चाहते हैं तो आज का दिन बेहतर रहेगा। इससे आपकी लाइफ काफ़ी अच्छी रहेगी और आपको इसके सकारात्मक परिणाम जीवन में देखने को मिलेंगे। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें तो आर्थिक स्थिति मजबूत हो सकती है। अर्थ लाभ प्राप्ति का उद्देश्य आपका पूरा हो सकता है। यदि आप आर्थिक लाभ के लिए कोई कार्य व्यवसाय कर रहे हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त होने के योग बन रहे हैं। आज स्वास्थ्य की दृष्टि से दिन इस प्रकार से रहेगा कि आज माता पिता के स्वास्थ्य को लेकर चिंताजनक स्थिति हो सकती है, तो माता पिता के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान आपको रखना चाहिए तो बेहतर होगा। आपका स्वयं का स्वास्थ्य वैसे आज उत्तम ही रहेगा।
तो आज आपका भाग्यशाली अंक चार है, शुभ रंग आपका बैंगनी रंग है। बैंगनी रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में अथवा अपने पूजा स्थल पर भगवान विष्णु जी के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान विष्णु जी का श्रद्धा पूर्वक पूजन कर लेवें और भगवान विष्णु जी को दूध में केसर और हल्दी मिला करके उसका भोग लगावें, तुलसी पत्र अर्पण करें, यथाशक्ति विष्णु सहस्त्र नाम का बैठ करके पाठ करें या विष्णु जी के नाम मंत्रों का उच्चारण करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा। अगली राशि है मीन। तो मीन राशि वालों को आज शुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि अति उत्साहित होकर किसी भी कार्य को करने में सक्षम रहेंगे। जिस किसी कार्य को आप करेंगे उस कार्य में आपको सफलता प्राप्त होने की अच्छी संभावना रहेगी। आप विपरीत परिस्थितियों में भी अपने आप को संभाल पाएंगे और बेहतर महसूस कर पाएंगे। आज का दिन जो है आर्थिक रूप से भी आपके लिए काफ़ी अच्छा साबित होगा। आज आपको अशुभ परिणाम इस प्रकार से मिल सकते हैं कि आपको घर परिवार में सबको मिलाकर चलने का प्रयास करना चाहिए और एक दूसरों के साथ सहयोग करना चाहिए। ऐसा हो सकता है कि आपको घर परिवार के लोगों से विरोध का सामना भी करना पड़े। साहस और पराक्रम के साथ किए गए कार्यों में अच्छी सफलता आपको मिल पाएगी। आज लाइफ की यदि हम बात करें तो अपन अपने जीवन साथी के साथ समय बिताने से आपके बीच के संबंधों में सुधार होगा और एक मजबूत संभावना यह है कि आप अपने जीवन साथी पर कुछ निराधार आरोप भी लगा सकते हैं। ऐसा आज आपको बिल्कुल नहीं करना चाहिए, वरना इसके प्रतिकूल परिणाम आपको देखने को मिलेंगे। इसलिए आज आप मधुर संबंध बनाए रखें तो आपके लिए उत्तम रहेगा। आज व्यवसाय की यदि हम बात करें, यदि आप कार्य व्यवसाय से कहीं जुड़े हुए हैं तो व्यावसायिक दृष्टि से उन्नति के अवसर आपको मिल पाएंगे। अचानक उन्नति के अवसर आपको प्राप्त हो सकते हैं। किसी भी अवसर को अपने हाथ से आप जाने नहीं दे तो बेहतर होगा। आज स्वास्थ्य की यदि हम बात करें तो आज स्वास्थ्य को लेकर आज आपको सतर्क रहना चाहिए। विशेष करके मानसिक तनाव आपको बढ़ सकता है, मानसिक परेशानियां आपकी बढ़ सकती है। तो किसी प्रकार का आप तनाव यदि आप नहीं लेंगे तो आपका स्वास्थ्य, मानसिक स्वास्थ्य काफ़ी अच्छा रहेगा। तो आज आपका भाग्यशाली अंक छः है, शुभ रंग आपका पीला रंग है। पीले रंग का प्रयोग कार्य क्षेत्र में आप अधिक से अधिक करेंगे तो आपको विशेष लाभ की प्राप्ति होगी। तो आज सभी विघ्न संकट व बाधाओं को दूर करने के लिए आपका विशेष उपाय इस प्रकार से है। प्रातःकाल स्नान करने के पश्चात अपने घर की पूर्व दिशा ईशान कोण में अथवा अपने पूजा स्थल पर भगवान विष्णु जी के निमित्त शुद्ध घी का दीपक जला करके भगवान लक्ष्मी नारायण जी का दोनों का एक साथ में पूजन कर लेवें और उन्हें पीले वस्त्र अर्पण करें, पीली मिठाई पंचमेवा का भोग अर्पण करें और तुलसी पत्र चढ़ा करके यथाशक्ति विष्णु सहस्त्र नाम मंत्र का जाप करें। तो ऐसा करने से पूरा दिन आपके लिए शुभ व सफलतादायक आज रहेगा।
तो मित्रों, आशा करता हूं कि आपको हमारी यह दैनिक राशिफल की जानकारी पसंद आई होगी। यदि आपको पसंद आई हो तो आप हमारे वीडियो को लाइक व शेयर अवश्य करें। धन्यवाद। जय श्री कृष्ण मित्रों, फिर मिलेंगे।